हेलो दोस्तों, मैं Indresh अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज हम लोग क्या देखेंगे, Hindi का जो हमारा धमाकेदार प्रैक्टिस चल रहा था उसका देखेंगे, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को आज मैंने पुटअप किया है, ठीक है। तीस क्वेश्चन है और तीस में से आपको बताना है आपके कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं। आप अपना पेन पेन और पेपर और पेन लेकर के बैठ जाइएगा और आप वहाँ लिख लिया करिए कि थर्टी वन का कौन सा सही है, थर्टी टू का सही कौन सा है, थर्टी फोर का सही है। और लास्ट में आप कमेंट करके ज़रूर बताया करिए कि आपके कितने सही हुए, कितने गलत हुए। इससे एक चीज़ आप भी सीखेंगे और मुझे भी पता चलता है कि हाँ मेरे स्टूडेंट जो जुड़े हुए हैं वो अच्छा कर रहे हैं या ख़राब कर रहे हैं, ये चीज़ें हमको पता चलती हैं। तो मैं और अच्छे क्वेश्चन, हाँ, और आपको कोई सजेशन देना हो तो आप दे सकते हैं कमेंट में कि सर ऐसे पढ़ाइए, ऐसे बताइए, ये होगा, आप ज़रूर बताइए। मैं भी एक आपकी तरह ही एक इंसान हूँ, मुझसे भी गलतियाँ हो सकती हैं, कहीं त्रुटि हो तो आप लोग ज़रूर बताया करिए, ठीक है। चलिए, महादेव का पर्यायवाची शब्द चुनिए। महादेव जिनको बोला जाता है भगवान शंकर, भोलेनाथ, शंभूनाथ, आप लोग सभी जानते हैं उन्हें क्या कहा, गरुड़ ध्वज बोला जाता है, नारायण बोला जाता है, विशंभर बोला जाता है या चंद्रशेखर। जिनके सर पे चंद्र विराजमान है उनको बोला जाता है चंद्रशेखर, ठीक है। भगवान भोलेनाथ के सर पे क्या है, चंद्रमा विराजमान है, तो उनको क्या बोला जाता है, इसलिए उनको चंद्रशेखर बोला जाता है। तो इस तरह से इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, सी पार्ट। ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। तो अगला क्वेश्चन बता दीजिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू क्या करा है, निम्नलिखित शब्द का समास क्या होगा, समास बताइए। यथाशीघ्र का जो समास क्या होगा, यथा शब्द हमारा इसमें क्या लगा हुआ है, अव्यय लगा हुआ है। जहाँ पे अव्यय की बात होती है वहाँ हमारा कौन सा समास हो जाता है, अव्ययी भाव समास हो जाता है। क्या होता है, अव्ययी भाव। इसमें क्या होता है, पहला पद क्या होता है, इसमें प्रधान होता है। कर्मधारय में विशेष और विशेषण की बात की जाती है। द्वंद्व में दोनों पद क्या होते हैं, प्रधान होते हैं। तत्पुरुष में क्या होता है, उत्तर पद क्या होता है हमारा, इसमें प्रधान होता है। तो इस तरह से थर्टी टू का राइट आंसर क्या आ जाएगा, ए पार्ट हमारा क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। कहीं भी कोई भी दिक्कत हो आप तुरंत कमेंट में बताया करिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे थर्टी थ्री। थर्टी थ्री क्या करा है, महात्मा गांधी में अमूल्य गुण थे। महात्मा गांधी में जो अमूल्य गुण थे वो क्या थे, उपर्युक्त वाक्यों में अमूल्य शब्द हैं, बताइए। अमूल्य शब्द क्या है, विशेषण है क्या? महात्मा गांधी में क्या था, एक अमूल्य गुण था, क्या है, संज्ञा है, क्रिया तो है नहीं, सर्वनाम भी नहीं है, तो बचा क्या, विशेषण, ठीक है, विशेषण है, ठीक है। अमूल्य गुण थे तो विशेषण हमारा क्या आ जाएगा, ए पार्ट राइट। विशेषण क्या करते हैं, संज्ञा और सर्वनाम की ये क्या करते हैं, जो हमारी संज्ञा होती हैं, संज्ञा और प्लस सर्वनाम की क्या करते हैं, विशेषता बताते हैं। क्या करते हैं, सर्वनाम की क्या करते हैं, विशेषता बताने का कार्य करते हैं। और सर्वनाम जो विशेषण होते हैं हमारे चार प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं, चार प्रकार के होते हैं। ये भी आप अपने दिमाग में क्या कर लीजिएगा, फिट कर लीजिएगा। विशेषण से एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आना ही आना है, या उसका प्रकार पूछेगा या उससे एक शब्द दे देगा, पूछ देगा विशेषण है या विशेष से है, ठीक। चलिए आगे बता दीजिए, निम्नलिखित वाक्यों में से किस क्रिया विशेषण युक्त वाक्य कौन सा, मतलब इसमें क्रिया की क्या की जा रही है, विशेषता बताई जा रही है, उसे क्या कहते हैं, क्रिया विशेषण कहते हैं। मैं कल, ये पार्ट क्या करा, मैं कल नहीं जाऊंगा, हवा धीरे धीरे बह रही है, यह फूल सुंदर है, आज हम स्कूल जाएंगे तो हवा क्या कर रही है, धीरे धीरे बह रही है। हवा का बहना क्या है, धीरे धीरे है। तो क्रिया की यहाँ विशेषता बताई जा रही है, क्रिया कैसी है, जो है बहना क्या एक क्रिया है, लेकिन वो हो कैसे रही है, धीरे धीरे हो रही है। तो ठीक है, तो राइट आंसर क्या आ जाएगा इसका, इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, सी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, चौंतीस का राइट आंसर क्या आ जाएगा बताइए, थर्टी फोर का राइट आंसर क्या आ गया, थर्टी फोर का राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा, सी पार्ट हमारा क्या होगा, राइट आ जाएगा। क्रिया विशेषण भी हमारा कितने प्रकार का होता है, चार प्रकार का होता है, ठीक, वो भी याद रखिएगा। ठीक है, जो क्रिया की विशेषता बताते हैं उन्हें हम लोग क्या कहते हैं, क्रिया विशेषण कहते हैं। निम्नलिखित में से योग ऋण शब्द चुनिए, थर्टी फाइव बताइए, योग ऋण शब्द चुनिए, पीला, दूध वाला या फिर चक्रपाणि, चक्रपाणि या नयन, बताइए राइट आंसर इसका बताइए, बताइए थर्टी फाइव का राइट आंसर। तो थर्टी फाइव का राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा, बी। योग ऋण उसे कहते हैं जो क्या तीसरा अर्थ है, चक्रपाणि जो चक्र को धारण करता है, चक्र अपने पानी में रखता है, उसको बोलते हैं कौन, विष्णु भगवान। ठीक है, विष्णु भगवान को भी चक्रपाणि बोला जाता है। ठीक, चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स बताइए। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स क्या कह रहा है, जगन्नाथ में कौन सी संधि है, बताएंगे आप लोग। तो जगन्नाथ में कौन है, व्यंजन संधि है। कौन सी संधि है, व्यंजन संधि है। ठीक है, राइट आंसर। संधि कितने प्रकार की होती है, तीन प्रकार की होती है। कौन कौन सी होती है, एक स्वर होती है, ठीक है, एक कौन सी संधि होती है, स्वर होती है, एक क्या कौन सी होती है, व्यंजन संधि होती है, ठीक है, व्यंजन होती है, और एक कौन सी होती है हमारी विसर्ग संधि होती है। ठीक है, विसर्ग संधि होती है। स्वर संधि के कितने भेद होते हैं, तो पांच भेद होते हैं, ये भी याद रखेंगे आप लोग। ठीक, चलिए आ जाइए क्वेश्चन नंबर हम लोग चलते हैं थर्टी सेवन। थर्टी सेवन क्या कह रहा है, मोर शब्द का तत्सम रूप बताइए। मोर हमारा क्या है, तद्भव है। ठीक है, ये क्या हमारा है, ये तद्भव शब्द है। ठीक है, इसका क्या बनाना, तत्सम बनाना। ये क्या हमारा तद्भव दिया गया, इसका तत्सम क्या हो जाएगा, तो तत्सम होता हमारा जो मयूर। ठीक, क्या होता है, मयूर हमारा शब्द जो है ये क्या है, तत्सम है। तत्सम शब्द वे शब्द होते हैं जो संस्कृत में आए होते हैं और Hindi में इनका क्या किया जाता है, ज्यों का त्यों क्या किया जाता है, यूज यूज किया जाता है, उसे हम कहते हैं क्या, तत्सम शब्द। याद हो गया। तो इसका क्या आ जाएगा, बी पार्ट हमारा क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा थर्टी सेवन का। अब आप अगला क्वेश्चन बताएंगे थर्टी एट, बता दीजिए निम्नलिखित में से उपसर्ग चुनिए। अभिशाप, अभिशाप का मतलब क्या होता है बताइए। अभिशाप में उपसर्ग बताइए। अभी जो है इसमें क्या लगा, अभी हमारा क्या लगा, उपसर्ग लगा हुआ। क्या अभी हमारा उपसर्ग लगा। साप हमारा क्या मूल शब्द है। जो उपसर्ग होते हैं वह शब्द के पहले लगते हैं या शब्द के क्या होते हैं, एक अंश होते हैं, इसलिए इन्हें क्या कहा जाता है, शब्द अंश कहा जाता है। ठीक, याद हो गया। तो आइए आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और जो लोग पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, भरोसा करिए Indresh GS Classes पर, और आप लोग अच्छे नंबर लाइए, one thirty plus, one thirty four, one thirty four, thirty five, thirty six जितना चाहिए उतना लाइए, क्योंकि यह भरोसेमंद एक ऐसा चैनल है जहां से पहली बार अभी स्टार्ट हुआ है और इस्टेब्लिश ही हुआ था कि इतना अच्छा रिजल्ट दिया जो है एक सौ पच्चीस, एक सौ तीस नंबर CTET में लाने वाले बच्चे जो मुझसे जुड़े थे वो बता रहे थे जो है कि सर एक सौ पच्चीस सिर्फ पी वाई क्यू से हमारे आए हुए हैं। ठीक है, तो सोच लीजिए कितना आपके लिए इम्पोर्टेंट है। चलिए बताइए, वर्तनी के अनुसार शुद्ध रूप का चयन कीजिए। ईर्ष्या कैसे लिखा जाता है बताइए। ईर्ष्या अगर आप नहीं लिख पा रहे हैं तो बताइए किस तरह से हमारा ईर्ष्या लिखा जाता है बताइए। ईर्ष्या ऐसे लिखा जाता है या फिर ईर्ष्या ऐसे लिखा जाता है, आप बताइए। ठीक, कौन सा इसमें राइट हो जाएगा? तो ये तो बिल्कुल गलत है, ठीक है, ये भी गलत है, ईर्ष्या ये भी गलत है, तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा, ए पार्ट हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, उनतालीस का राइट आंसर क्या होगा, ए पार्ट हमारा क्या होगा, राइट हो जाएगा। चलिए आगे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर आप चालीस बता दीजिए। चंद्रमा, चंद्रमा का पर्यायवाची चुनिए। चंद्रमा का पर्यायवाची क्या होगा? चंद्रमा क्या होगा? निशाचर, निशाचर उसको बोलते हैं जो रात में क्या करते हैं, विचरण करते हैं। ठीक है, कृषाणु बोलें, तरणी बोलें या निशाकर बोलें, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा चालीस का, बताइए फटाफट। तो चालीस का राइट आंसर क्या आ जाएगा, ए पार्ट हमारा हो जाएगा, निशाकर बोलते हैं चंद्रमा का। ठीक है, चलिए आगे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन। लोगों ने शोरगुल करके डाकुओं को भगा दिया, उपर्युक्त वाक्य में कारक क्या है? लोगों ने शोरगुल करके डाकुओं को भगाया, को भगा दिया, कर्ता ने कर्म को, ठीक है, डाकुओं को भगाया, ठीक, संप्रदान तो है नहीं, कर्म कारक या करण कारक, कौन सा राइट आंसर हो जाएगा बताइए। फोर्टी वन का, फोर्टी वन का राइट आंसर क्या आ जाएगा, जल्दी बताइए आप लोग कमेंट में, मैं देख रहा हूँ कौन कौन बता रहा है। तो किसको भगाया, डाकुओं को भगाया, कर्ता ने कर्म को, कर्म को हमारा क्या होता है, कर्म में को आता, तो डाकुओं को भगाया, ठीक, तो हमारा क्या आ जाएगा, डी पार्ट आ जाएगा। ठीक है, संप्रदान के लिए क्या होता है, संप्रदान के लिए हमारा होता है, ठीक है, के लिए कर, कर्ता ने, इसका चिन्ह क्या होता है, कर्ता ने करण से के द्वारा साधन की बात की जाती है, से के द्वारा, से के द्वारा, ये चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। ठीक है, जो चिन्ह होते हैं तो हमारे इनसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए बताइए क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, घुड़सवार शब्द में निम्न में से क्या है बताइए। घुड़सवार शब्द निम्न में से क्या है, रूढ़ है, योग रूढ़ है, या फिर निरर्थक है, या यौगिक है। घुड़सवार फोर्टी टू का, तो फोर्टी टू का राइट आंसर आप बताइए फटाक से बताइए, एक फोर्टी टू का राइट आंसर, फोर्टी टू का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो फोर्टी टू का राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा, सी पार्ट हमारा क्या होगा, यौगिक शब्द है, दो शब्दों से मिलकर बना है, घुड़ से एक सवार से। ठीक, चलिए आगे बताइए। अजायब, अजायब घर होता है, देसी शब्द है, तत्सम, तत्सम शब्द है, विदेशी शब्द है, या संकर शब्द है, बताइए। फोर्टी थ्री का राइट आंसर, तो फोर्टी थ्री का राइट आंसर क्या आ जाएगा, डी पार्ट हमारा क्या आता है, अजायब घर हमारा क्या होता है, एक संकर शब्द होता है। कैसा होता है, अजायब घर हमारा क्या है, एक संकर शब्द है, याद रहेगा ना, संकर शब्द है। ठीक, चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव बताइए आप लोग। आचार का विलोम क्या होता है, आचार का विलोम क्या होता है, फोर्टी फोर का आचार का विलोम क्या होता है, तो आचार का विलोम हमारा क्या होता है, अनाचार होता है। ठीक, क्या होता है, अनाचार होता है। ठीक, चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे, <clears throat> बताइए फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव क्या करा, फोर्टी फाइव करा निम्नलिखित शब्द का उपसर्ग चुनिए। दु साहस का क्या हो जाएगा, दुह प्लस साहस होगा या दुस प्लस साहस होगा या दुर प्लस साहस होगा या स प्लस होगा, बताइए। इसमें उपसर्ग बताना, उपसर्ग हमारे क्या लगते हैं शब्द के, पहले लगते हैं, ठीक है, शब्द के पहले लगते हैं, इस चीज़ को आप लोग याद रखेंगे। तो 45 का राइट आंसर क्या आ जाएगा, ए होगा, दुस प्लस साहस होगा। क्या होगा, दुस प्लस साहस। तो इसको क्या लिख सकते हैं, दुस प्लस साहस। साहस हमारा इसमें क्या मूल शब्द है और ये हमारा क्या उपसर्ग है, ठीक, क्या है उपसर्ग है, याद रखेंगे आप लोग, ठीक है, क्या उपसर्ग है, ये हमारा क्या मूल शब्द है, ठीक है, क्या मूल शब्द है, याद होना चाहिए, ठीक। चलिए आगे आ जाते हैं, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन आप बताएंगे 146 बताइए। क्वेश्चन नंबर 146 क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द चुनिए, ठीक है, तत्सम शब्द का क्या करना, चयन करना, ठीक है, तत्सम शब्द का क्या करना, चयन करना। बताइए 46 का, कलश, कल्स, कलश या कल्स, तो हमारा सबसे सीधा सीधा दिख रहा है, ये हमारा राइट आंसर क्या आ जाएगा, ए पार्ट आ जाएगा, ठीक है, ए पार्ट क्या हो जाएगा, 46 का राइट आंसर हो जाएगा, ज़्यादा उस पर बात करने की जरूरत ही नहीं। चलिए नेक्स्ट बताइए 46 कौन सा वाक्य शुद्ध रूप से लिखा, हमारी सौभाग्यवती कन्या की कन्या का विवाह होने जा रहा है, हमारी सौभाग्यवती कन्या का, हमारी आयुष्मती कन्या का विवाह होने जा रहा है, हमारी सौभाग्यवती कन्या का विवाह होने जा रही है, ठीक है, ये तो बिल्कुल हमारी आयुष कन्या की विवाह होने जा रही है, होने जा रही है, तो ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, ठीक है, इसको देख लीजिए जा रहा है, हमारी आयुष्मती कन्या की विवाह होने जा रही है, ये भी गलत है, बिल्कुल डी पार्ट भी गलत है, ठीक है। तो अब दो ऑप्शन बचा ए और बी, तो बताइए कौन सा राइट हो जाएगा 47 का, आप बताएं 47 का राइट आंसर क्या आ जाएगा, बी पार्ट होगा, हमारी आयुष्मती, सौभाग्यवती नहीं होता, ठीक है, सौभाग्यवती गलत शब्द है, आयुष्मती, ठीक है, जिसकी शादी हो जाती है उसको बोला जाता है सौभाग्यवती, ठीक, आयुष्मती कन्या का विवाह होने जा रहा है, तो हमारा ए, ए बी पार्ट क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट बताइए संधि विच्छेद, संधि भानु उदय, तो भानु प्लस उदय क्या होगा बताइए, तो इसका क्या हो जाएगा, भानु छोटा की मात्रा रहेगी या बड़ा होगी, ये बता दीजिए आप लोग, बताइए 48 का, बताइए फटाफट, मैं वेट कर रहा हूँ तो उसके बाद मैं सही करूँगा, बताइए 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 क्या हो जाएगा, भानु होता है, छोटा की मात्रा होती है, ठीक है, भानु प्लस उदय, ठीक है, भानु प्लस उदय, ठीक है, क्या होगा, भानु प्लस उदय होता है, ठीक है, भानु प्लस उदय मिल करके क्या भानु उदय बन जाता है, ठीक है। इसमें क्या होता, छोटा ऊ मिल करके और छोटा ऊ मिल करके क्या हो जाता, बड़ा ऊ हो जाता। कौन सी संधि हो जाती है, दीर्घ संधि हो जाती है, दीर्घ स्वर संधि। संधि के स्वर संधि के कितने भेद होते हैं, 5 भेद होते हैं, ठीक। आगे आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 49 बता दीजिए। क्वेश्चन नंबर 49 क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है कि निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध रूप चुनिए। शुद्ध, हमारे यहाँ तरुण नवयुवकों की, तरुण का भी मतलब नवयुवक ही होता है, ठीक है, तो ये भी गलत हो जाएगा, ठीक है। अच्छा प्रबंधन है, हमारे यहाँ तरुण नव तरुण नवयुवकों की, ये भी गलत है, ठीक है। जहाँ जहाँ तरुण, तरुण का मतलब होता ही नव युवा, ठीक है। हमारे यहाँ नवयुवकों की शिक्षा की अच्छा प्रबंधन है, हमारे यहाँ नवयुवकों की शिक्षा का अच्छा प्रबंधन, तो सबसे सटीक आंसर क्या आ जाएगा, डी पार्ट हमारा क्या आ जाएगा, आप पढ़ने से ही, पढ़ के ही बता सकते हैं कहाँ गलती है। इसमें देखिए क्या, शिक्षा गलत शब्द लिखा गया है, ठीक है, शिक्षा हमारा गलत शब्द लिखा है, तो डी पार्ट हमारा क्या हो जाएगा, उनचास का राइट आंसर क्या आ जाएगा, डी पार्ट हमारा क्या होगा, सबसे राइट आंसर होगा, ठीक है, उनचास का राइट आंसर। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन भी बताए, धन का पर्यायवाची नहीं है, द्रव्य, संपदा, दौलत या द्रव। द्रव तो होता नहीं, द्रव का मतलब क्या होता है, लिक्विड होता है, ठीक है, तो यही हमारा क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, क्योंकि नहीं पूछा है। चौराहा में कौन सा समास है, जो वहाँ पहला शब्द क्या होता है, संख्यावाची होता है, जहाँ पहला शब्द क्या होता है, संख्यावाची होता है, वहाँ कौन सा समास होता है, द्विगु समास होता है। क्या होता है, द्विगु समास होता है। चौराहा, तिराहा, ठीक है, पंचवटी, ये सभी में द्विगु समास होता है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा, सी पार्ट आ जाएगा। बहुव्रीहि में क्या होता है, तीसरा पद क्या होता है, तीसरा पद क्या होता है, प्रधान होता है, ठीक, क्या होता है, तीसरा पद क्या होता है, प्रधान होता है। तत्पुरुष में क्या होता है, तत्पुरुष में जो होता है तत्पुरुष, तत्पुरुष में प्रथम पद क्या होता है, प्रधान होता है। तत्पुरुष समास में क्या होता है, प्रथम पद क्या होता है, सॉरी उत्तर पद, सॉरी उत्तर पद क्या होता है, उत्तर पद क्या होता है, इसमें प्रधान होता है, ठीक है, उत्तर पद क्या होता है, प्रधान होता है। द्वंद्व में क्या होता है, दोनों पद क्या होते हैं, प्रधान होते हैं। आगे आ जाइए क्वेश्चन नंबर 52, कह रहा है कि पुत्री का पर्यायवाची नहीं है, बताइए पुत्री का पर्यायवाची नहीं है। तनय, तनय क्या होता है, बिल्कुल होता है। आत्मज, आत्मजा नहीं होता, सुता होता है, बिल्कुल सही, ये गलत है, ठीक है। ये तनय जो होता है पुत्र का होता है, किसका होता है, पुत्र का होता है, ठीक। अब पुत्री का क्या होता है, तनया होता है, ठीक है, तनया, तनया, आत्मजा, आत्मजा ये भी पुत्री का है, दुहिता भी होता है, दुहिता भी होता है, और क्या होता है, सुता भी होता है, ठीक है, सुता भी होता है, सभी किसके हैं, पुत्री के पर्यायवाची, लेकिन तनय जो होता है वो पुत्र का होता है, ठीक। तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा, ए पार्ट हमारा क्या होगा, राइट। 53 बताइए, निम्नलिखित में से कमल का पर्यायवाची नहीं है। सरोज होता है, बिल्कुल होता है, अरविंद भी होता है, पंकज भी होता है, लेकिन सलिल नहीं होता, ठीक है। सलिल जो हमारा किसका होता है, सलिल नहीं होता, ठीक है। अरविंद, पंकज ये सभी हमारे क्या होते हैं, कमल के पर्यायवाची हैं, लेकिन सलिल हमारा जो है पंकज का पर्यायवाची नहीं है। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा, सी पार्ट आ जाएगा। चलिए 54 बताइए, जिसकी मति झट से सोचने वाली हो, जिसकी मति क्या हो, झट से सोचने वाली हो, उसको क्या बोलते हैं, प्रति उत्पन्नमति, कुशाग्र बुद्धि, तो क्या बोलेंगे उसको, प्रति उत्पन्नमति। जो जल्दी से किसी चीज़ को सोच, सोच लेता है उसको बोलते हैं प्रति उत्पन्नमति। तो बी पार्ट हमारा क्या होगा, चौवन का राइट आंसर क्या आ जाएगा, बी पार्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट बताइए, निर्गुण, तो निह प्लस गुण, निह प्लस गुण मिलके क्या बनता है, निर्गुण बनता है, ठीक है। तो विसर्ग संधि इसमें, तो सी पार्ट हमारा क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। सी पार्ट क्या होगा, राइट हो जाएगा 55 का, ठीक। आगे बताएंगे वर्तनी के अनुसार शुद्ध शब्द कैसे लिखा जाता है, पूजनीय कैसे लिखा जाता है बताइए, तो क्या होगा, पूजनीय ऐसे लिखा जाता है, ठीक है, ऐसे लिखा जाता है या पूजनीय, कौन सा राइट हो जाएगा बताइए। 56 का राइट आंसर बताएंगे आप लोग, क्या हो जाएगा, बी पार्ट हमारा क्या होगा, राइट। एक मिनट इसको नहीं, ये हमारा रहा बी पार्ट हमारा क्या होगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे 57, चलिए बताइए फटाफट, फिफ्टी सेवन क्या करा है, जिसका जन्म पहले हुआ हो इसके लिए एक शब्द क्या होगा? जिसका जन्म पहले हुआ हो तो उसको क्या बोलते हैं? अग्रज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अग्रज। जो बाद में हुआ उसको अनुज, जिस जो दो बार जन्म लेता है उसको बोलते हैं द्विज, जो सब कुछ जानता हो उसको बोलते हैं सर्वज्ञ, ठीक है। अट्ठावन बताइए, वर्तनी की दृष्टि से कौन सा राइट है? तो पुरस्कार हमारा ऐसे लिखा जाता है, डी पार्ट हमारा आसानी से आप कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर आज के लास्ट हैं दोनों बता दीजिए, क्वेश्चन नंबर उनसठ और साठ दोनों बताइए। सजावट में प्रत्यय लगा है, बताइए आवट लगा है या सज लगा है या फिर क्या, क्या राइट हो जाएगा? मेरे ख्याल से ए पार्ट बी पार्ट हमारा क्या होगा, इसका राइट हो जाएगा। प्रत्यय जो लगते हैं वो क्या लगते हैं, शब्द के पीछे लगते हैं, ये भी याद रखिएगा, शब्द के पीछे लगते हैं, ठीक है, शब्द के पीछे, ये भी शब्द के क्या होते हैं, अंश होते हैं, इसलिए इन्हें भी क्या कहा जाता है, शब्दांश कहा जाता है, ठीक है, शब्दांश कहा जाता है। तो साठ का बताइए, राइट आंसर बी हो जाएगा। साठ का बताइए, लड़का पेड़ से गिरा, जहाँ अलगाव की स्थिति होती है, जहाँ कहीं से कोई चीज़ अलग हो रही है, तो पेड़ से गिरना मतलब पेड़ से अलग हो रहा, तो वहाँ कौन सा कारक होता है, हमेशा अपादान कारक होता है, ठीक है, अपादान कारक होता है, ठीक है। से अलग होने में इसका क्या होता है, से अलग होने में, ठीक है। आज आप बताएंगे आपके तीस में कितने क्वेश्चन सही हुए हैं, ठीक है। जिस तरह से आप लोगों को लगे हुए हैं उसी तरह से लगे रहिए। तीस में तीस अगर आपको लाना है Hindi में तो मेरे साथ जुड़े रहिए और हंड्रेड परसेंट आपके हर एक एग्जाम में आपके अच्छे नंबर आएंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो शेयर कर दिया करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करिए। अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया गया है जो टेलीग्राम का, वहाँ जा जुड़िए और अपना जो है पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।